और यह हमारी सबसे चोटी गुडिया यहां केल रही थी पगली मैं हूँ आशिक सच में हाँ लिफ्ट में भी ऐसे करता लड़की लोग को देखता हम लोग इतना हो इदाद देखो इदाद देखो तो नहीं सुबह के साड़े ग्यारा हो गए है साड़े ग्यारा मतलब गुड मॉनिंग ही हुआ बारा बज़े पहले पहले तो आज मैंने नहा लिया है पूरा घर की सफाई भी हो गई है क्योंकि आज हमारा थोड़ा सा शूट है वो करना है और हर शूट गया है वो जैसे ही उठा हमने अचक कमरा फटा फट साफ कर दिया क्योंकि वो फिर प्रेडा मेरा रजाई दर दर कर देता मेरको होता कि एक बार उठ गए तो उठ गए फिर मत घुसो रजाई पर फिर चुटी हो कोई काम ना हो फिर करते रहो अब हर्षबार अपने चने चबारा याओं याओं कि अपने पापा के साथ सत्तु बत्तु पी रहा होगा कुछ वह तो है ना एक दम खालस मजदूर बच्चा तो बस आज मंदीर भी जाना क्योंकि जब मैं सुबह उठी तो मैंने ना गुले के साथ बहुत सारे भजन देखे उसमें के दार नाज जी वैशनु देवी जी बह आपके बाल अच्छे हो गया है आप एकदम बड़े एक्टीव नजर आते हो कि डेली व्लोग डालते हो तो मैं उसका भी आपको राज आज ही बताऊंगी यार जब मैं अपने पौदे देखती हूं ना मुझे सच में बहुत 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 खुशी होती है तो गाइस नाश किया बोला था कि आपको कुछ बताने वाले हूं कि आजकल मैं इतनी Fresh Energy कैसे रहती हो और हा। काफी लोग बोल रहे है कि मैं पत्ली भी होरी है मैं पत्ली होहरी है। सो चलिए बताती हूं आपको कि मैं आज कर एकनी फिट और एनर्जी वाली क्यों रहती हूं सो मैं अंदर आ गई यार दो मिनट खड़े रहो ना बाहर तो मतलब बुरे हाल हो जाते हैं कुछ लोग तो गर्मी में कम खड़े होते हैं किते मेकप खराब हो जाता है अपना मेकप भी नहीं होता आपको क्या बताना चाहती थी बड मैं दिक्षा से रिक्वेस्ट करूँगी कि आगे का कैमरा वो पकड़े यार मेरी ने बाजू दुखने लगी आजकल यह बार बार इसलिए बोलती हूं ताकि हर्ष व्लॉग देखे और उसको वो पलेडियों वाला वादा याद आए कि क्या किया था बीवी से क्यामरा लेके देना है कि एक हाथ मेरा पतला रहेगा और जिस हाथ से मैं फोन पकड़ती हूं वो पहलवाँ जिदा डोला होता न वैसा बन जाएगा हर्ष लादे यार इससे पहले मेरे सब्सक्राइबर एक एक रुपया डाल के मुझे वो कैमरा गिफ्ट कर दे तू लादे हर्ष कुई तू मेरा सबसे बड़ा सब्सक्राइबर तो मैं बता देती हूं क्विक फटा फट कि मैं इतनी एनरजी वाली और आजकल फिट क्यू र प्रण दिखाती रहती है जब से तू पत्ली होई ना तेरी उमर भी चोटी लगने लगी है उमर चोटी होने का पती क्या अगर को वाच मैं या सबजी वाला भी बोल दे ना तो मजा आ जाता है ये तो फिर भी मेरे पती ने बोला है अरश ने बात बोली मैं इतनी खुश हो कर पाती है वह यह उठने के बाद मैं सबसे पहले ओजीवा प्रोटीन एंड हप्स लेती हूं क्या कमाल की चीज है इसको लेने के बाद मेरा मेटापॉलिसम इतना फास्ट हो गया है मैं कुछ भी खाती हो पच जाता है और एनर्जेटिक तो मैं इतनी रहती हूं ना तभी कि रोज ब्लॉक शूट कर रही हूं और हां इसमें है गलूची शतावरी और यह एक दम प्रोटीम से भरा नेचरल है सबसे बड़ी बात है कि यह शुकर फ्री है यह यार इसका टेस्ट भी इतना अच्छा है ना और बहुत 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 नेचरल है बस एनर्जी के लिए पीओ और फूल टे एनर्जेटिक रहो वेट लोस्ट में भी यह बहुत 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 परता है अगर आपको और जानकारी लेनी है न तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जाईए वहाँ पे लिंक है आप देख लीजिए अब देखना वह यापी के गोले के साथ ऐसी मस्ती करू आपको यह वह उपर रहेगी गोले के पास तो मैं जाओंगे निचे मंदिर क्याज मुझे मंदिर जाना है माता है टेखने के लिए जाती हूं थुड़ी तर बैठती हूं अच्छा लगेगा हाना दिक्षा जा जाती तो मैं टेंचन फ्री हो जाती हूं क्योंकि गोले पूर अंटियां है इनोंने मिसाल कायम कर दी मंदिर बंद हो गया भगवान सो गये लेकिन यह औरते नहीं सूई यह औरते नहीं सूई भगवान भी चलेगे सोने आपकी नहीं घर गई पती वेट कर रहे खाना किधर यारे बड़ी प्यारी है जब भी मैं आती हो हर अंटी मुझी अलग-अलग परसाथ देती है और यह तो वही यत्रा करके आए जय के दारनाथ की क्या बात है कैसा मौसम है के दारनाथ में आपने कैसे यत्रा की घोडे से पाल की किसे गोडे से घोडे कैसे अभी घोडे ठीक है क्या बात है हाव लकी यार मतलब इस उमर में लोग सोचते है कि यार हम नहीं जा पाएंगे लेकिन हिम्मत करो वो बुला लेता है गए गए अपना यह नहीं करते हैं यह यंग यंग वाली बैटी हुई है और यह जो 60-70 से ओपर यह गय थी आत्रा पे शुरी भगवान जी भगवान जी सो गये लेकिन हम और तो देख ले और तो की बाते कभी नहीं खताव होते अरे बापरे दोस्तों कि मैं अभी भी मंदीर में हूँ मैं पानी पीरी थी मैं वापिस आई और तो का जूंड वैसे ही है एक अंटी नहीं गई अपने घर वो देखो पीछे से भी निकली एक हाँ देखो आप सब के पतियों ने शिकायत किये सारे अंकल शिकायत कर रहें कि अगर आप पांच-पा है कि अगर अगरेए का अभीया अथा या अच्छा आपको पर यह वह थाएं वह बनारी खिलारी है ध्यान रखो कहीं उन्होंने बनाना दिया हो है अंटी इस चलो गर जदी सनकाल को चलो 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 कशारे चलिस अरसी चलो यह मंदिर खुलने से 15 मिंट पहले जाती अभी मैं भेज रही इनको चलिया चलिया अंटी हैटफोन पकड़ लो यह अंटी वाली नहीं यह तो बड़ी दीदी है आये दीदी आये दीदी और यह हमारी सबसे चोटी गुडिया यहां खेल रही थी पगली मंदिर में खेल रही अंटी यह हमारी पुजारी की मिट्टिया यारी कितनी स्वीट आंटी आ है अंटी मेरा वीडियो देखो गे ना अंटी घर जल्दी जाओ यह अंपिजा रहे हैं अंटी फेमर्स हो गई अश्या इसे कर वांती है हनमान आ क्या हो रहा है किस बात की खुशीच नहीं किस अरे बट्ट की अरे उडमा जाना एच चीडिया एक चीडिया नेक चीडिया क्या ओगे गोले अरे भई अब अब अर्पिता जाए हाँ से अर्पिता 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 इतना ध्यान रखने का जहां तो किसी और के पास रहा है गोला अब हाथ से निकल गया अब किसी के हाथ में आने वाला कि मैं पिछले दो महीने से इसको नोटिस कर रही है रूपादीजी ने भी वात बोली है कि जब ये गार्डन में जाता है वहां चोटी चोटी बच्चिया आती है बच्चिया मतलब ये निकैस्स से छोटी इसộ कि इससे बड़ी शेचेure साथ साल मतलब स्कूल जाने वहरी इतना खुश होताइज रूपादी बादाव जड़ा क्या करता है अच्छी हमारे मलाड वाले गर में लड़की काम करती हो आई थी आज हर्ष उसने इसने उस लड़की को इतना इंबेरेस किया है ना क्या किया है पता मुझे हर्ष उसको देख खुश हो जाए चीखे ओ ताली मारी जाए ताली मारी जाए पूरा लव एंगल चल रहा था असलब दोस्तो तुमने दबा के रखी है वो सारी की सारी ये स्प्रिंग में उचली है वो तुमारे जो छोटे निकर से भी पता चल रही इतना छोटा निकर हां कौन पहनता है अगर अगर पता नहीं किस पे गया मैं तो एसी बिल्कुल भी नहीं तो इसी हरकते मत करो तुम बाब को पकड़ा गया है अगर आज मैं जो मंदिर गई न इतनी जादा अच्छी आंटिया मेरी मुझे इतनी अच्छी तर्ष् इतना मजा आया तो व्लॉक देहे का न तरको तब पता चलेगा इतनी प्यारी अटिया थी मिल्ब मैं उनके साथ आधा पॉना गंटा थी मुझे पता ही नहीं चला सच में यार एज न एज कोई मैटर नहीं कर थी मतलब में रिसे इतनी बड़ी थी पर इतनी प्यारी बाते क बस्ती कर रही थिना तो बहुत-बहुत-बहुत मज़ा आया है तो चलिए जी व्लॉग का एंड करते हैं हर्च घर आ गया है हर्च को मैंने गोले की शिकायत लगा दिये कि गोला क्या क्या करता है लेकिन हर्च आज के व्लॉग का हाई लाइट जू पॉइंट था वो था मंद परने मंदिर वाली आंटिया इतनी स्वीड थी हर्ष मेरा दिल नी कर रहा था अने को अबट अ पड़ा फीर कोई बाद न है भी अगले बार मैं भी मंदिर आँगा और मंदिर में में मिलूंगा उनुगा ईंटिया से कि हायर बहुत अच्छी एंटीया यार लुटे है कल फिर और अभी थप चुके है बहुत व्लॉच में पूरा हर्शी था नहीं मिलते हैं अगले व्लोग में और अभी तक जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर लो बाइब करने लगे दिए पपी इसने पी अपनी गाल देदी तूने काल ने दी चलो बाए